Good morning to all of you. Hello. <clears throat> आज हम लोग Hindi में ये मॉडल टेस्ट पेपर फर्स्ट करेंगे, ठीक है। ये देखिए, इसमें आपको क्या करना है, ये मैंने आपको पहले भी कराया है। आपको इसमें वर्णों को मिलाकर, वर्णों में मात्रा जोड़कर सही शब्द लिखिए, ठीक है। ये पहला देखिए क्या लिखा है, ना धन आ धन मा, तीनों को मिलाएँगे तो क्या होगा, नाम। ऐसे ही नीचे देखिए, जा धन आ धन ला धन आ, जा ला। जब हम मिलाएँगे, ये बड़े आ की मात्रा है, आ की मात्रा है, फिर हम इसको जब मिलाएँगे तो इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट is का धन ई की मात्रा, धन सा, सा पे आ की मात्रा है, धन न, की सान, है ना, की सान, क्योंकि यहाँ एक, ए, ए, यहाँ पर ये जो छोटी की मात्रा है की पे लग जाएगा कि सान, ठीक। का धन वा धन छोटी की मात्रा, कवि। गु ग धन उ धन ला धन ब, गुलाब, ठीक। ऐसे ही इधर देखिए, क धन ई धन ता धन ब, किताब। च धन ई धन न धन बड़ी, चीनी, क्या चीनी, है ना। सा धन धा, धा पे छोटा उ की मात्रा, साधु। पु प धन उ, पु। पुल। ब धन का धन रा धन ई, बकरी, बकरी। इस तरीके से आपका ये शब्दों को जोड़कर, वर्णों को जोड़कर के शब्द बनाना है, ये आपको ऐसे करना है, ठीक है। समझ में आ गया इस तरीके से मैंने बताया है। अब उसके बाद देखिए, चित्रों को, चित्रों को उनके नाम से मिलाइए, ठीक है। पहला देखिए किसका चित्र बना है, माला, माला में मिल गया। गिलास, पाठशाला, ये देखिए बच्चे, देखिए ध्यान से, बच्चे स्कूल जा रहे हैं। ये क्या है, मछली, मछली में मिलाया। उसके बाद इधर देखिए नारियल, फिर हल, टमाटर, फिर धनुष। इस तरीके से आपको ये चित्रों को देख करके ये वर्ड, वर्ड दिया है, उसमें मैचिंग करना है। हो गया।
उसके बाद <clears throat> उचित शब्द चुनकर उनके सही स्थान पर लिखिए। ठीक है, ये देखिए हेल्प बॉक्स दिया हुआ है। आम, किसान, कील, बालक, किशमिश, नमकीन, बुढ़िया, सूखी। <clears throat> इस तरीके से आपको इसमें लिखना है। ये देखिए, आप इसको बड़े आ की मात्रा में आम, बालक, इसी में से चुनकर लिखना है। ठीक, छोटी की मात्रा में किशमिश, बुढ़िया, बड़ी की मात्रा में नमकीन, कील और छोटा ऊ की मात्रा में सुखी, बुढ़िया। ठीक, इस तरीके से <clears throat> आपका ये शब्दों को ये मात्रा दिया हुआ है और ये शब्द आपको बनाने हैं खुद से। ठीक है, बहुत इजी है। आप एक बार ध्यान से जब पढ़ेंगे, ये जब हेल्प बॉक्स देखेंगे तो हेल्प बॉक्स से आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कैसे लिखना है। ओके स्टूडेंट्स, अब उसके बाद ये देखिए जो चित्र वाला है, चित्र में भी आपको समझ में आ रहा है। आप जब तक इसको पढ़ेंगे नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि करना क्या है। मछली, मछली का चित्र ये बना हुआ है, मछली के साथ उसको मिलान करना है। ठीक है, पाठशाला, टमाटर, माला, नारियल, ये सब सब जो शब्द दिए हुए हैं इसको आप घर पर पढ़कर इससे इसका जो कठिन जो शब्द हैं इसको पढ़िए, पढ़कर इसको लिखने का अभ्यास करिए। लिखने के अभ्यास करने से आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कभी भी क्या कौन सी मात्रा लगती है, छोटी ई की, बड़ी ई की, ऊ की, ये सब आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप नहीं पढ़ेंगे, नहीं ध्यान से बुक रीड करेंगे, आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए बच्चों आप लोग अच्छे से पढ़िए, किताब को पढ़िए, बार-बार पढ़िए और ये जो वर्णों का मिलान करना, मात्रा का जोड़कर बनाना है, इसको भी आप पढ़िए, प्रैक्टिस करिए। आपके वर्कशीट बुक में भी कई दिए हैं, उसको भी आप पढ़िए और उसको समझने का प्रयास करिए कि कौन सी मात्रा कहाँ लगनी है और वो शब्द, नया शब्द जो बनेगा वो कैसे बनेगा। ठीक है बच्चों, और आप इस तरीके से अभ्यास करेंगे। ये आपका मॉडल टेस्ट वन है, इसी तरीके से मॉडल टेस्ट टू भी मैं कराऊंगी, थ्री भी है और आपका फिर सिलेबस पूरा होगा। ये देखिए टू थ्री दिया हुआ है। ठीक है, इसी तरीके से आपका सिलेबस पूरा होगा और हम लोग फिर एग्जाम की तैयारी करेंगे। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आपको करना है। आप लोग ध्यान में रखिएगा कि ऐसे आपको मात्रा जोड़ करके मिलान करना है और शब्दों, नए शब्द बनाने हैं और आपको अपने कॉपी में नोट भी करना है। ओके बच्चों, समझ में आ गया? एक बार फिर से देख लीजिए, उचित शब्द चुनकर सही, उनको सही स्थान पर लिखना है, कैसे मैंने लिखा है, ये इसमें हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, इसी में से चुन करके आपको लिखना है, छोटी ई, बड़ी ई की मात्रा, है ना, उस हिसाब से आपको करना है, ठीक है। ये मैंने बार बार अभ्यास कराया है, आज फिर मैं करा रही हूँ इसको। ऐसे ही प्रश्न इस बार मैं एग्जाम में भी दूंगी, इसलिए बार बार प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। बुक को रीड करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है। ये वीडियो आपके लिए बन रहा है बेटा, आप लोग देखेंगे तो आपको और ज़्यादा समझ में आएगा, और समझने के बाद फिर से इसको एक बार पढ़ने का अभ्यास करिए। बुक को रीड करने का अभ्यास करने से आप लोगों को हमेशा समझ में आएगा और अच्छा भी लगेगा बेटा, ठीक है। कॉपी को पूरे पूरा करिए। अब बहुत जल्दी हम एग्ज़ाम भी देने वाले हैं, इसलिए बच्चों आप लोग बहुत ध्यान से पढ़िए और समझने का अभ्यास करिए, प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करने से ही आपको समझ में आएगा, ठीक है बच्चों।